अभी जन्सुराज को लेकर आप क्या सोचते हैं इस पाटी बहुत सही है क्या आप उमीद करते हैं उमीद करते हैं जही सेक्सेस हो गई आप लोग बहुत समय से हम रबंट कर विखड़ गया हैं यही समय से आए हैं क्या सोचते हैं आप लोग उनके विचारधारा को लेकर लेकर लेके उन्होंने जो सोच अपनी बयान की है कि सब एक साथ मिल करके और जो हमारे महत्मा गाधी की जो आइडिया लोजी थी जो अब लोगों ने खतम कर दिया है सिर्फ टाइटल लगा के चल रहा है उसको फिर से एक मतलब पार्टी बने जिसमें सब साथ होकर के काम करें हम इसके साथ हैं और ऐसा होना चाहिए महत्मा गाधी ने भी जब शुरू किया था बिल्कुल छोटे पैमाने से ही शुरू किया था लेकिन सोच बड़ी थी तो अल्ला ने उनको काम्याबी दी और हाल यह हुआ कि बाबाए कौम बने तो ऐसे अगर परशांद की सोर जी भी अगर इसी कोशिश कर रहे हैं और ऐसी भाणाओं को रख रहे हैं तो हमें साथ दिने में क्या दिक्ट है और उमीद की कम्याबी मिलेगी और लोगों से भी हम कहेंगे कि जो लोग है ना एक साथ जिन्दगी सिस्किया जान आप जैसे युवा क्या हम लूँ वमीद करते हैं ये सर जो चलने इसे कंदे से कंदे मिला कर आम लोगों चले ये जो काम करना बहूत अच्छा काम है गादी जी कर नक्षे कदम पर चल लाए हैं उससे हम लोगों सब इतमिनान बख्ष मिद रखते हैं ये सर मेर्प अच्छा हमने के साथ मेर अभी हिनने बस्ता को अगर मेलेग two-letter तो क्या आप अब देखते हैं राजनीतिक वह नोगों के लिए कितना सही है कितना गलत है क्या लगता है सबसे पहली बात तो राजनीति जो है को सब्सक्राइब तरह नहीं हम लोग किसी को नहीं मालु है लेकिन राजनिती में हम हिंदू-मुसिलिम को अलग लड़ाते हैं अलकि इसा नहीं होना चाहिए गांधी जी जो विचार लेकर आये थे उस तरह भी हम लोग उस इनके कारधार पर भी चलना चाहिए तो क्या लगता है इनके विचार धारस बहुत हम लोग सामीत है इनके विचार धारस हमको यह समझ में आता है गांधी जी याद आ जाते हैं जे उस तरह भी गांधी जी के जो पदयातरा था यह अगर वो कर रहा है तो इनको भी कमियाबी मिलेगी पुरसांत किसों एक बात बोलते हैं कि जाती पाती धरम से इस पार उपर उखिये क्या आप लोग उससे बाहर निकलने को त्यार जी जी हम लोग बाहर निकल चुके हैं